नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का nayanshri classes में। मैं आपको यहाँ पर सुपर टेट के previous year question paper solve करा रही हूँ। इसका एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, आप प्लेलिस्ट से जाके चेक कर सकते हैं। उस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आज मैं जो क्वेश्चन ले रही हूँ ये उसी के बाद के क्वेश्चन है। यहाँ पर मैं आपको बाल मनोविज्ञान, शिक्षण कौशल, जीवन कौशल, प्रबंध एवं अभिवृत्ति के क्वेश्चन सॉल्व करा रही हूँ। तो आइए शुरुआत करते हैं। आज का आपका क्वेश्चन है कि पढ़ने और लिखने की अक्षमता है ऑटिज्म, डिसलेक्सिया, डिस्पेप्सिया या अप्रेक्सिया। आपके जितने भी विकार हैं या अक्षमता जिन्हें आप कहते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सी टेट की दृष्टि से, सुपर टेट की दृष्टि से एवं टेट के भी दृष्टि से, तो ये बहुत ज़रूरी होते हैं। आइए इनको एक फ्रेश पेज पर समझते हैं। सबसे पहले हम लोग चर्चा करते हैं डिसलेक्सिया के बारे में कि डिसलेक्सिया क्या होता है। डिसलेक्सिया पढ़ने में शब्दों और अक्षरों को समझने और पहचानने में जो अक्षमता होती है उसे हम लोग कहते हैं डिसलेक्सिया। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ डिसलेक्सिया। तो डिसलेक्सिया होता है पढ़ने में शब्दों और अक्षरों को समझने और पहचानने की अक्षमता। ठीक है, तो आपकी पढ़ने में शब्द और अक्षरों को समझने और पहचानने की जो अक्षमता होती है उसे हम लोग डिसलेक्सिया कहते हैं। ठीक है, आप लोगों ने सबसे पहले डिसलेक्सिया के बारे में जाना। अब हम लोग बात करते हैं डिफेजिया, जिसे आप अफेजिया भी कहते हैं, इसके बारे में। डिफेजिया क्या है आइए जानते हैं। डिफेजिया, ठीक है, इसे ही हम लोग अफेजिया भी कहते हैं। या आपसे डिफेजिया के बारे में पूछा जाए या अफेजिया के बारे में पूछा जाए तो याद रखिएगा कि भाषा की समझ और आपके संचार के साथ जो अक्षमता होती है उसे हम लोग कहते हैं डिफेजिया। अक्सर आपसे ये पूछा जाता है कि संचार में अक्षमता जो होती है उसको क्या कहते हैं, तो संचार में अक्षमता को हम लोग डिफेजिया या अफेजिया कहते हैं। ठीक है, भाषा की समझ या संचार के साथ अक्षमता। ठीक है, तो ये हो गया आपका अफेजिया के बारे में।
अब हम लोग आगे बात करेंगे डिसग्राफिया के बारे में। डिसग्राफिया, ठीक है। तो डिसग्राफिया से आप लोग थोड़ा सा ये अंदाज़ा लगाइए कि ग्राफ, ग्राफ को आप क्या करेंगे, ग्राफ को आप किसी जो ग्राफ पेज होता है उस पर खींचते हैं। आप लोगों ने बचपन में ग्राफ पढ़ा होगा। तो हम लोग ग्राफ में क्या करते थे कि कुछ इस तरीके से हमारी कॉपी रहती थी, वो बहुत ही महंगी आती थी, जो कि बहुत मुश्किल से परचेज़ कर पाते थे। उसमें ऐसे खाने रहते थे, ठीक है, वो खाने रहते थे, फिर इनमें छोटी छोटी सी पतली पतली सी लाइन होती थी, तो उसमें हम लोग ग्राफ खींचते थे, ठीक है। यानी कि ग्राफ खींचना का मतलब क्या है, लिखना, ठीक है। लिखना का मतलब है जहाँ पर आप कलम चला रहे हैं, ग्राफ में आप कलम चलाते हैं ना, तो ऐसे ही आपको डिसग्राफिया से याद रखना है कि लिखने में कठिनाई, ठीक। इन सबको याद करना थोड़ा सा टफ होता है, इसलिए मैं आपको इस तरीके से बताई हूँ, ठीक है। डिसग्राफिया, डिसग्राफिया क्या होता है, ये आपके लिखने में जो कठिनाई होती है, यानी कि लेखन में जो कठिनाई, लिखने में कठिनाई, ठीक है। तो याद रखिएगा कि आपका डिसग्राफिया क्या है। अब बात आती है डिस्प्रेक्सिया की। एग्जाम में कई बार डिस्प्रेक्सिया के बारे में भी पूछा जाता है, ठीक है। तो डिस्प्रेक्सिया क्या है, आइए जानते हैं। डिस्प्रेक्सिया आपके दिमाग और जो चालक कौशल होता है उनके बीच समन्वय में कठिनाई होता है। यानी कि आपके जिस भी स्टूडेंट में, जिस भी बच्चे में डिस्प्रेक्सिया का विकार होगा तो उसके दिमाग यानी कि माइंड और जो चालक कौशल है उसकी जो मोटर स्किल है, चालक कौशल का मतलब क्या होता है, मोटर स्किल। तो मोटर स्किल और माइंड के बीच में समन्वय करना बहुत ही टफ होता है ऐसे बच्चों के लिए। यानी कि ऐसे बच्चों को जो है माइंड और उनके जो चालक कौशल है उनमें समन्वय स्थापित करने की जो क्षमता है वो पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ दिमाग और चालक कौशल का मतलब क्या है, मोटर स्किल। आप लोग याद रखिएगा, कभी-कभी हिंदी में हम लोग जो चीज़ नहीं समझ पाते हैं वो इंग्लिश का टर्म सुनते ही हम लोग समझ जाते हैं, ठीक है। तो मोटर स्किल के बीच समन्वय, समन्वय में कठिनाई, ठीक, इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों ने किस किस के बारे में जाना, यहाँ पर हम लोगों ने सबसे पहले डिसलेक्सिया के बारे में, फिर डिफिजिया या अफिजिया के बारे में, फिर डिसग्राफिया के बारे में, फिर डिस्प्रेक्सिया के बारे में। तो आपने सबसे पहले डिसलेक्सिया पढ़ा था। डिसलेक्सिया क्या था, पढ़ने में शब्दों को और अक्षरों को समझने और पहचानने की क्षमता थी। फिर हम लोगों ने पढ़ा डिफिजिया क्या है, भाषा की समझ और संचार के साथ जो अक्षमता होती है वो होती है हमारी डिफिजिया। फिर आता है डिसग्राफिया, यानी कि लेखन में जो कठिनाई या लिखने में जो कठिनाई होती है उसे डिसग्राफिया कहते हैं, ठीक है। फिर हम लोगों ने पढ़ा डिस्प्रेक्सिया के बारे में कि दिमाग और चालक कौशल के बीच समन्वय में कठिनाई को हम लोग डिस्प्रेक्सिया कहते हैं, ठीक है। तो ये चारों आप लोग अच्छे से याद करिएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो ये रहा आपका क्वेश्चन। तो आपसे क्वेश्चन ये था कि पढ़ने और लिखने की अक्षमता है। तो यहाँ पर आप लोग को समझ आ गया होगा कि पढ़ने और लिखने की जो अक्षमता होती है उसे हम लोग डिसलेक्सिया कहते हैं। क्या कहते हैं, डिसलेक्सिया। तो याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है आपसे कि पाठ प्रस्तावना कौशल का मुख्य संघटक क्या है? पूर्व ज्ञान, व्याख्या, श्यामपट्ट लेखन या गृह कार्य। तो आइए समझते हैं इसको। पाठ प्रस्तावना का मतलब क्या होता है? इंट्रोडक्शन स्किल, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि what is the main component of introduction skill. आपको इंट्रोडक्शन स्किल का मेन कंपोनेंट बताना है। तो आइए जानते हैं इस बारे में। आपके जो इंट्रोडक्शन स्किल हैं उसके मुख्य जो कंपोनेंट हैं यानी कि संघटक जिन्हें आप हिंदी में कहते हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। आप इनको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो पाठ प्रस्तावना कौशल के मुख्य संघटक यानी कि कंपोनेंट निम्न है, ठीक है। कौन-कौन से हैं? सबसे पहला होता है आपका पूर्व ज्ञान से संबंध यानी कि रिलेशन टू प्रायर नॉलेज, ठीक है। पूर्व ज्ञान से संबंध, ठीक। इसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहेंगे? रिलेशन टू, इसको थोड़ा सा दूर, टू प्रायर नॉलेज, ठीक है। दूसरा जो कंपोनेंट होता है वो होता है कि प्रेरणा हेतु उपयुक्त युक्ति व शैक्षिक साधनों का चयन। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होता ये होता है कि मोटिवेशन के लिए आपको सूटेबल मेथड और एजुकेशनल मेथड जो आपके सूटेबल हैं उन सबको सिलेक्ट करना होगा, यानी कि selection of suitable method and educational means, ठीक है। तो दूसरा आपका क्या है? दूसरा है प्रेरणा यानी कि मोटिवेशन, प्रेरणा हेतु उपयुक्त युक्ति व शैक्षिक साधनों का चयन, ठीक है। तो आपको दूसरा जो कंपोनेंट याद रखना है इंट्रोडक्शन स्किल का, वो ये होता है कि आपको उपयुक्त युक्ति और जो शैक्षिक संसाधन है उनका चयन करना होगा। पहला आपका जो कंपोनेंट है वो क्या है? पूर्व ज्ञान। आपको पूर्व ज्ञान जो है उसको प्रायर नॉलेज जो है उससे रिलेशन से बिठाना होगा, यानी कि पूर्व ज्ञान से संबंध आपका होना चाहिए इंट्रोडक्शन स्किल के लिए। दूसरा कंपोनेंट क्या है? आपको उपयुक्त संसाधनों का चयन करना चाहिए। जब भी आप कुछ भी इंट्रोडक्शन स्किल देते हैं तो सबसे पहले हमारे पास प्रायर नॉलेज होती है ना हमारी, उसके बाद हम लोग क्या कहते हैं, जो जो हमें संसाधन चाहिए पड़ते हैं हम वो इकट्ठे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इंग्लिश में भी लिख देती हूँ ताकि आपको समझने में कठिनाई ना हो। For motivation Selection of suitable method and education educational, ठीक है, एजुकेशनल मीन्स, ठीक। तो ये दूसरा कंपोनेंट हुआ। तीसरा कंपोनेंट क्या होता है? प्रश्नों में तारतम्यता। अब ये तारतम्यता क्या है? यानी कि आपकी जो क्वेश्चन है उनमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। यदि आपके प्रश्नों में कंसिस्टेंसी नहीं होगी तो आप लोग जो हैं इंट्रोडक्शन स्किल जो आपकी है उसके लिए आप सफल नहीं होंगे। तो इसीलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि प्रश्न जो हैं उनमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। जिस प्रकार से आपकी कोई भी एक्टिविटी है उसमें कंसिस्टेंसी आती है तब जाके आपका वो कार्य सफल होता है। इसी प्रकार से आपका जो पाठ प्रस्तावना कौशल है उसका ये मेन कंपोनेंट माना जाता है आपका कंसिस्टेंसी इन क्वेश्चन, यानी कि प्रश्नों में तारतम्यता, ठीक, प्रश्नों में तारतम्यता, ठीक, इसका मतलब है कंसिस्टेंसी इन क्वेश्चंस, ठीक है। आपका जो फोर्थ कंपोनेंट होता है वो क्या होता है? उद्दीपन प्रभाव। उद्दीपन का मतलब क्या होता है? उद्दीपन का मतलब होता है स्टिमुलस। ये सब आप लोगों ने पढ़े होंगे जब आप लोग शिक्षण कौशल पढ़ते हैं, उसमें पढ़ते हैं, जो आपके शिक्षण के मेथड होते हैं उन सब में आप लोग पढ़ते हैं ये सब चीज़ें, ठीक है। तो आपके उद्दीपन प्रभाव का मतलब होता है स्टिमुलस इफेक्ट, ठीक है। तो ये लास्ट कंपोनेंट है आपके पास, स्टिमुलस इफेक्ट। तो यहाँ पर आप लोगों ने जो इंट्रोडक्शन स्किल है इसके चार घटक जाने, कौन कौन से? पूर्व ज्ञान से संबंध होना चाहिए इंट्रोडक्शन स्किल के लिए, और दूसरा क्या है आपके पास जो उपयुक्त युक्ति हैं और साधन है इनका चयन आपको करना होगा। तीसरा क्या है कि आपके प्रश्नों में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। चौथा क्या है आपका स्टिमुलस इफेक्ट होना चाहिए, ठीक है। चलते हैं प्रश्न की ओर कि प्रश्न क्या था। तो ये था आपका क्वेश्चन कि पाठ प्रस्तावना कौशल का मुख्य संघटक क्या है। क्या आपको कहीं पर भी पाठ प्रस्तावना कौशल में व्याख्यान नजर आया? बिल्कुल भी नहीं आया। श्यामपट्ट लेखन यानी कि ब्लैक बोर्ड राइटिंग बिल्कुल भी नहीं, होमवर्क बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर पूर्व ज्ञान आपका आया क्योंकि पूर्व ज्ञान से संबंध हमारा पाठ प्रस्तावना कौशल का पहला कंपोनेंट था, इसीलिए फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि एनसीईआरटी द्वारा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूप, रूप, रूपरेखा कब प्रस्तुत की गई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि when was national curriculum framework introduced by NCERT. Question बहुत अच्छा है और आप सभी लोग इसका आंसर बता भी देंगे कि आपका 2005 में जो है आपका एनसीईआरटी द्वारा आपकी जो नेशनल क्यूरिकुलम फ्रेमवर्क है इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। बट यहाँ पर आपको एनसीएफ 2005 के बारे में कई सारी चीज़ें जानना है, तो आइए जानते हैं इनके बारे में, ठीक है।
यहाँ पर आपको एनसीएफ के बारे में मैं इस तरीके से बता दूंगी, इस तरीके से आपको फैक्ट जो है याद हो जाएंगे, इस तरीके से आप समझ पाएंगे कि आप एनसीएफ के बारे में कहीं और पढ़ी पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं एनसीएफ 2005 के बारे में। एनसीएफ यानी कि नेशनल क्यूरिकुलम फ्रेमवर्क 2005 में आया था, ठीक। सबसे पहले बात आती है कि एनसीएफ 2005 का आधार क्या था। तो इसका जो आधार है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एनसीएफ 2005 का आधार था रविंद्रनाथ टैगोर का जो निबंध था सभ्यता एवं प्रगति, ठीक है। एनसीएफ 2005 का आधार क्या था? रविंद्रनाथ टैगोर का जो निबंध था सभ्यता एवं प्रगति, ये आधार था आपके एनसीएफ 2005 का, ठीक है। रविंद्र नाथ टैगोर के निबंध सभ्यता एवं प्रगति, ठीक है। तो ये जो है आधार था एनसीएफ 2005 का। अब बात आती है कि एनसीएफ 2005 जो है वो आपकी किसकी अध्यक्षता में जो है आपका गठित हुआ था। एनसीएफ के लिए एक आ, आपका आयोग गठित हुआ था, यानी कि समिति गठित की गई थी। तो उस समिति में जो है आपके एनसीएफ 2005 में कौन सा आपका जो समिति का अध्यक्ष था वो कौन था, ठीक है। तो आपके जो अध्यक्ष थे वो थे आपके प्रोफेसर यशपाल शर्मा। कौन थे अध्यक्ष? अध्यक्ष के बारे में आप लोग याद रखिएगा, प्रोफेसर यशपाल शर्मा, ठीक। अब बात आती है कि एनसीएफ 2005 के लिए आपकी सचिव कौन थी। तो एनसीएफ 2005 के लिए जो सचिव थी वो थी श्वेता उत्पल। कौन थी? श्वेता उत्पल। मैं मैं इसको हटा देती हूँ पहले। सचिव श्वेता उत्पल। अब बात आती है कि आपके एनसीएफ 2005 के लिए एक समिति गठित की गई थी। मैंने आपको अभी बताया कि आपकी एक समिति गठित की गई थी एनसीएफ 2005 के लिए। तो उस समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो कुल सदस्यों की जो संख्या थी वो आप लोग याद रखिएगा कि कुल सदस्यों की संख्या 38 थी, ठीक है, 38 थी। इन 38 सदस्य को किस तरीके से डिवाइड किया गया था? तो इनमें से एनसीईआरटी जो है आपकी एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के तीन सदस्य थे, बाकी के कितने बचे? तो 35 बचे। ये जो 35 थे ये आपके बेसिकली संचालन समिति के सदस्य थे। किसकी? संचालन समिति, ठीक। तो यहाँ पर आपने क्या जाना, हम लोगों ने सबसे पहले जाना कि एनसीएफ 2005 जो आपका नेशनल क्यूरिकुलम फ्रेमवर्क है ये किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो ये प्रोफेसर यशपाल शर्मा की अध्यक्षता में गठित किया गया था, ठीक है। सचिव कौन थी? तो श्वेता उत्पल जी थी। समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो 38 सदस्य थे, जिसमें से तीन सदस्य एनसीईआरटी के थे और 35 जो सदस्य थे वो संचालन समिति के थे।
याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये सारी। ठीक, एनसीएफ 2005 के निर्माण के लिए जो आपके यशपाल शर्मा जी हैं, इनके नेतृत्व में एक समिति गठित की गई थी। तो आपके यशपाल शर्मा जी कौन थे? अध्यक्ष थे। ठीक, आइए आगे भी जानते हैं। अब बात आती है कि एनसीएफ 2005 किस मंत्रालय की पहल थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपका एनसीएफ 2005 जो है, एनसीएफ 2005, ये आपके मानव संसाधन मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय, ठीक है, तो मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय की पहल जो है आपकी थी एनसीएफ 2005। अब बात आती है कि एनसीएफ 2005 का निर्माण किसने किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो एनसीएफ 2005 को जो निर्माण किया था वो एनसीईआरटी ने किया था। किसने? एनसीईआरटी ने किया था। ठीक है, इसकी स्वीकृति किसने दी थी? तो आपके एनसीएफ 2005 के लिए जो स्वीकृति प्रोवाइड की गई थी, स्वीकृति प्रदान की गई थी, वो आपकी सीबीएसई द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? सीबीएसई के द्वारा। ठीक है, याद रखिएगा। अब बात आती है कि एनसीएफ 2005 आपकी कितनी भाषाओं में जो है निर्मित किया गया, कितनी भाषाओं में आपका एनसीएफ 2005 जो है बनाया गया। तो एनसीएफ 2005 का निर्माण टोटल बाईस भाषाओं में, आप सभी को पता है कि आपके भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं का उल्लेख है, तो याद रखिएगा कि बाईस भाषाओं में आपका जो है एनसीएफ का निर्माण किया गया, एनसीएफ का निर्माण किया गया। कितने राज्यों के द्वारा एनसीएफ को एक्सेप्ट किया गया था? तो आप लोग याद रखिएगा सत्रह राज्यों के द्वारा एनसीएफ को एक्सेप्ट किया गया था। ठीक है, अब बात आती है कि एनसीएफ ने आपकी जो है त्रिभाषा सूत्र पर जोर दिया था। किस पर? त्रिभाषा सूत्र। क्या था ये त्रिभाषा सूत्र, आइए जानते हैं। तो एनसीएफ 2005 ने जो त्रिभाषा सूत्र पर जोर दिया था उनमें से पहला था आपका मातृभाषा। ठीक है, मातृभाषा यानी कि आपकी मदर टंग। दूसरा इन्होंने जोर दिया था, किस पे दिया था? राष्ट्रीय भाषा पे। राष्ट्रीय भाषा आपकी कौन सी है? आप सभी को पता है कि आपकी राष्ट्रीय भाषा कौन सी है, हिंदी है, और लिपि कौन सी है, देवनागरी है। तो राष्ट्रीय भाषा पर जोर दिया था। और इन्होंने किस भाषा पर जोर दिया? तो एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा पर जोर दिया था। आ का मतलब है अंतर्राष्ट्रीय भाषा, आप लोग समझ जाइएगा, चूँकि जगह नहीं है इसलिए मैंने इस तरीके से लिखा है। अंतर्राष्ट्रीय भाषा में इन्होंने जो है अंग्रेजी, अंग्रेजी, ठीक है, अंग्रेजी जो भाषा है इन पर जोर दिया था। याद रखिएगा त्रिभाषा सूत्र पर जोर किसने दिया था? एनसीएफ 2005 ने दिया था। ठीक है, अब आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि एनसीएफ 2005 के अंतर्गत कुछ विषय शामिल किए गए हैं। वो विषय कितने हैं? कई जगह आपको संख्या अलग-अलग मिलेगी, तो आप कंफ्यूज मत होना। सबसे आपकी जो सटीक संख्या है वो है आपकी चार। तो एनसीएफ 2005 ने चार मुख्य विषय जो सम्मिलित किए हैं वो कौन-कौन से हैं? उन चार विषयों में से पहला तो है आपका भाषा, ठीक है, दूसरा आपका विषय जो है वो है आपका गणित यानी कि मैथमेटिक्स। तीसरा जो आपका विषय है वो कौन सा है? सामाजिक विज्ञान। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जाता है, सामाजिक विज्ञान।
एंड आपका चौथा जो है वो है आपका क्या है, सामान्य विज्ञान। ये तो आपका सामाजिक विज्ञान था और दूसरा सॉरी आपका फोर्थ नंबर पर आता है सामान्य विज्ञान। तो यहाँ पर आप लोगों ने ये चार सब्जेक्ट जाने जो कि एनसीएफ 2005 के अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट और लास्ट में जो समझना है वो ये समझना है कि एनसीएफ 2005 आपका क्यों आया, आखिर इसके मार्गदर्शी सिद्धांत कौन से हैं। तो आइए जानते हैं। एनसीएफ 2005 जो बेसिकली आया था उसका जो मेन उद्देश्य था, आप उद्देश्य कहें या मार्गदर्शी सिद्धांत कहें, कुछ भी कह सकते हैं। तो आपके उद्देश्य था कि ज्ञान जो है, आपकी जो नॉलेज है, उस नॉलेज को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए। आप सभी को पता है, यदि आप लोग कोई सा भी टॉपिक पढ़ लेते हैं, चाहे वो साइंस हो, चाहे सामाजिक विज्ञान हो या आप गणित पढ़ते हैं। गणित क्या है, व्यवहार में जो आप कैलकुलेशन करते हैं वो है। सामाजिक विज्ञान क्या है, जो आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं। इसीलिए जो नॉलेज है आपका, उस नॉलेज को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए, ठीक है। ज्ञान, ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ा जाए, ठीक है। दूसरा है आपका, दूसरा पॉइंट बताने से पहले मैं आपको ये कहूँगी, अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है वीडियो में, क्योंकि लिखने में थोड़ा टाइम लगता है, तो आप अपनी सेटिंग में जाके स्पीड थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। दूसरा जो उद्देश्य था वो था कि जो आपकी पढ़ाई की रतन रटंत प्रणाली है, यानी कि जो रोट लर्निंग है, उससे आपको निजात मिले, उससे मुक्ति पाई जाए, ठीक है। तो पढ़ाई को रटंत प्रणाली प्रणाली से मुक्त किया जाए, ठीक है। तीसरा जो था वो ये था कि आपकी जो पाठ्यचर्या है वो आपकी पुस्तक केंद्रित ना हो, वो कैसी हो, बाल केंद्रित हो। चाइल्ड सेंटर्ड लर्निंग की बात की जाती है एनसीएफ 2005 में। कभी भी आपसे पूछा जाए कि चाइल्ड सेंटर्ड लर्निंग की बात कहाँ पर की गई है, तो वो आपके एनसीएफ 2005 में की गई है। पहले होता क्या था कि आपकी जो पाठ्यचर्या थी, यानी कि आपकी जो पाठ्यचर्या यानी कि क्यूरिकुलम जो था आपका, वो बेसिकली आपका जो है पाठ्य पुस्तक केंद्रित था, यानी कि बस आप पुस्तक पर ही अपना ध्यान केंद्रित करते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब बालक की रुचि, बालक की आवश्यकता, बालक की आवश्यकता का मतलब बालक की एज एंड बालक का जो मानसिक स्थिति है उसके हिसाब से शिक्षा प्रोवाइड की जाती है, यानी कि बाल केंद्रित शिक्षा अब आपको प्रोवाइड की जाती है। इसीलिए आप देखते होंगे कि जो अब प्राइवेट स्कूल खुल रहे हैं उनमें कितनी सारी चीज़ें आपको जो है सुविधाएं मिलती हैं। वो किस लिए मिलती हैं, बाल केंद्रित शिक्षा के लिए, कि बालक का इंटरेस्ट, बालक की आवश्यकता जो है, बालक की रुचि जो है, उसको ध्यान में रखा जाए, क्योंकि बालक जो है वो मेन फोकस है आपकी किसका, आपकी पढ़ाई का, ठीक है। इसीलिए आप लोग याद रखिएगा कि पाठ्यचर्या जो है आपकी पाठ्य पुस्तक ना हो, पाठ्य पुस्तक केंद्रित ना होकर कैसी हो, बाल केंद्रित हो, बाल केंद्रित। आप लोग समझ जाएंगे ना, इस तरीके से मैं लिख रही हूँ चूँकि जगह नहीं है, ठीक। तो ये चीज़ें आप लोगों को याद रखना है। आपका जो फोर्थ वाला है, फोर्थ वाला जो आपका उद्देश्य है वो क्या है, तो आइए जानते हैं। उद्देश्य ये है कि कक्षा कक्ष की जो गति, कक्षा कक्ष हैं उनको गतिविधियों से जोड़ा जाए। कक्षा कक्ष में आप जो भी सोचते हैं, जो भी पढ़ते हैं, आप जो भी चीज़ें करते हैं, तो उन सबको गतिविधियों से जोड़ा जाए, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कक्षा कक्ष, जैसे आपने साइंस में कुछ भी सीखा तो उसको गतिविधि के थ्रू सिखाया जाए, गतिविधियों से जोड़ना, क्योंकि जब आप चीज़ों को, अपने सब्जेक्ट को गतिविधियों से जोड़ेंगे तो आप उस चीज़ को अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। जोड़ा जाए। एंड आपका पांचवा जो उद्देश्य था वो क्या था, राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति, यानी कि जो आपकी नेशनल वैल्यूज़ हैं उनके प्रति अवस्थावान विद्यार्थियों को तैयार किया जाए, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है कि आपके इंडिया में यूथ की जो सिचुएशन, यूथ जो हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, इसीलिए आपके जो यूथ हैं उन सबको तैयार किया जाए आपकी नेशनल मूल्य के हिसाब से, ठीक है। राष्ट्रीय मूल्य के प्रति विद्यार्थी तैयार हों, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने एन सी एफ दो हज़ार के पाँच के बारे में अच्छे से समझा होगा एंड आंसर आपको पता चल गया होगा। आइए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन था आपका एन सी ई आर टी द्वारा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा कब प्रस्तुत की गई, तो ये था आंसर आपका फोर्थ वाला 2005 में। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है ब्रेल लिपि के जनक हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, ब्रेल लिपि के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, तो आइए जानते हैं ब्रेल लिपि के बारे में। ऑप्शन है आपके Louis Braille, Charles Braille, Barbier Braille या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ब्रेल लिपि आपकी क्या है ये समझते हैं पहले, आखिर क्या आवश्यकता है ब्रेल लिपि की, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जो ब्रेल लिपि होती है वो बेसिकली जो आपके नेत्रहीन लोग होते हैं, नेत्रहीन जो बच्चे होते हैं, नेत्रहीन बच्चों को पढ़ने और लिखने के लिए ये जो है लिपि विकसित की गई थी। इसका आविष्कार किसने किया था, तो ये इम्पोर्टेंट है। इसका जो आविष्कार किया था वो आपका किया था लुई ब्रेल ने। किसने किया था? लुई ब्रेल ने किया था। ये बेसिकली जो है लुई ब्रेल कहाँ के थे, तो ये जो है एक फ्रांसीसी लेखक थे। क्या थे? फ्रांसीसी लेखक थे। अब आपको एक बहुत अच्छी बात पता चलेगी, वो ये कि ये जो आपकी लुई ब्रेल थे ये खुद एक नेत्रहीन थे, ठीक है। नेत्रहीन होने के बावजूद भी इन्होंने इस लिपि को डेवलप किया जो आज हज़ारों बच्चों के लिए हेल्पफुल है। हज़ारों बच्चे जो नेत्रहीन बच्चे हैं वो आपके पढ़ पा रहे हैं। रिसेंट में आप लोगों ने एक आईएएस मैम का नाम सुना होगा, आ, मुझे उनका नाम तो नहीं रिकॉल हो रहा, बट वो भी एक नेत्रहीन थी, फिर भी वो एक आईएएस बनी इसी लिपि से। वो खुद बताती कि थी कि ब्रेल लिपि से उन्होंने किस तरीके से पढ़ाई की। तो आप सोचिए कि लुई ब्रेल आप जो हैं खुद एक नेत्रहीन थे, फिर भी इन्होंने इस लिपि को डेवलप किया। ये आपके एक फ्रांसीसी लेखक थे। तो याद रखिए नेत्रहीन लोगों के लिए आपकी ये लिपि होती है। किसके लिए? नेत्रहीन लोगों के पढ़ने लिखने के लिए। तो आप यहाँ से समझ जाइएगा। अब बात आती है कि आपका ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है, जो कि इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आता है। तो ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष आपके जो लुई ब्रेल हैं इनके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है, यानी कि 4 जनवरी जो है आपका, 4 जनवरी को आपका ब्रेल दिवस, विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। आपकी ब्रेल लिपि कितने बिंदुओं पर आधारित है, ये क्वेश्चन आई थिंक एक बार सीटेट में आ चुका है, ठीक है। तो आपकी जो ब्रेल लिपि है वो बेसिकली छः बिंदुओं पर, छः बिंदुओं पर आधारित है। ये सभी पॉइंट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये वो पॉइंट्स हैं जो मैंने अपनी तैयारी के दौरान पढ़े और जो मैं आपको शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे, आप लोग इनको अच्छे से पढ़िएगा और लिख लीजिएगा एक जगह। छः बिंदुओं पर आधारित है ये वाली लिपि, ठीक है। अब बात आती है कि आपकी जो आपकी ब्रेल लिपि होती है ये कितने वर्णों की एक संकेत लिपि है। तो ये आपकी बेसिकली एक संकेत लिपि है, ये तो आप लोगों ने जान लिया, लेकिन ये 63 वर्णों की एक संकेत लिपि है, कि एक संकेत लिपि है, ठीक। तो इतने पॉइंट्स आप लोगों ने जाने अपने ब्रेल लिपि के बारे में, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन था आपका कि ब्रेल लिपि के जनक हैं, यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे ब्रेल लिपि के जनक कौन है, लुई ब्रेल साहब थे। कहाँ के थे? ये फ्रांसीसी लेखक थे, ये स्वयं में एक नेत्रहीन थे। कब इन्होंने डेवलप की थी ये मैं आपको वहाँ पर बताना भूल गई। 1821 में जो है इन्होंने इस लिपि को विकसित किया था, आविष्कार किया था। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया? Pavlov, Skinner, Alfred Binet, Thorndike. बताना है आपको प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइए जानते हैं इस बारे में। या आपसे प्राचीन अनुबंधन कहा जाए, या आपसे शास्त्रीय अनुबंधन कहा जाए, या प्राचीन सिद्धांत कहा जाए, अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत कहा जाए, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत कहा जाए, ये सब के सब आपके ई पावलोव द्वारा दिए गए। आपसे अगर पूछा जाए तो याद रखिएगा, ठीक है। आपसे क्या क्या बोला जाए, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ पावलोव। शास्त्रीय अनुबंधन कहा जाए, या आपसे क्या कहा जाए दूसरा, प्राचीन अनुबंधन, ठीक है, प्राचीन अनुबंधन, या आपसे प्राचीन सिद्धांत कहा जाए, प्राचीन सिद्धांत, ठीक है, या फिर आपसे अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत कहा जाए, अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत कहा जाए, ठीक है, या फिर आपसे कहा जाए अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत। तो ये सभी आपके किसने दिए? ई पावलोव ने दिए थे, ठीक है, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, ठीक, याद रखिएगा आप लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत किसने दिया था? पावलोव ने दिया था। किसने? पावलोव ने दिया था। ये प्रयोग इन्होंने किस पर किया था? तो पावलोव ने अपने प्रयोग कुत्ते पर किया था। किस पर किया था? कुत्ते पर किया था। थॉर्नडाइक की क्या थी? बिल्ली थी, याद रखिएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि हेरिडिटी जीनियस नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो हेरिडिटी जीनियस जो आपकी जीनियस पुस्तक है किसने लिखी थी? टर्मन ने, पियर्सन ने, गार्डनर ने या कैटल ने? ये आपके जो है बेसिकली गाल्टन के द्वारा लिखी गई थी। यहाँ पर ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर जो गार्डन है, जो गार्डनर है, सॉरी गार्डन नहीं गार्डनर, यहाँ पर आप लोग गाल्टन कर लीजिएगा। क्या? गाल्टन, ठीक। यहाँ पर मैंने वर्ड पर जब किया तो शायद ऑटो करेक्ट की वजह से हो गया होगा। तो यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा गाल्टन के द्वारा जो है ये आपका हेरिडिटी जीनियस नामक पुस्तक दी गई थी। गाल्टन को आप लोग एक अन्य नाम से भी जानते होंगे, ये बेसिकली जीव सांख्यिकी के संस्थापक थे। किसके थे? जीव सांख्यिकी के संस्थापक, याद रखिएगा, पूछा जाता है एग्जाम में, जीव सांख्यिकी के संस्थापक कौन थे? गाल्टन साहब थे। आगे आप गाल्टन के बारे में एक फॉर्मूला पढ़ेंगे जिन्होंने उन्होंने बेसिकली जो है आपके वंशानुक्रम से संबंधित एक फॉर्मूला दिया था, वो सब आप आगे पढ़ेंगे, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक बालक के विकास को प्रभावित करता है? अंतःस्रावी ग्रंथियां, पौष्टिक भोजन, रोग तथा चोट, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि बालक के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। आइए जानते हैं। तो आइए जानते हैं कि बालक के विकास को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, क्योंकि ये जो कारक है ना, ये कारक आपके एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं, तो आप लोग इन सभी कारकों को अच्छे से याद रखिएगा। मैं यहाँ आपको सारे कारक बताऊंगी। सबसे पहला जो कारक होता है वो होता है आपका वंशानुक्रम, ठीक है, तो वंशानुक्रम क्या होता है? वंशानुक्रम व्यक्ति के अपने माता-पिता के माध्यम से अपने पूर्वजों की जो विशेषताएं प्राप्त की जाती हैं उसे हम वंशानुक्रम कहते हैं। ठीक है, यानी कि व्यक्ति अपने माता-पिता के माध्यम से अपने पूर्वजों से जो भी विशेषताएं प्राप्त करता है उन्हें हम क्या कहते हैं? वंशानुक्रम कहते हैं। तो वंशानुक्रम एक ऐसा कारक है जो बालक के विकास को प्रभावित करता है, क्योंकि हमारे अंदर जो भी विशेषताएं आ रही हैं वो हमारे पूर्वजों से आ रही हैं। पूर्वजों से हमारे माता-पिता में ट्रांसफ़र हुई, हमारे माता-पिता से हमारे अंदर आ रही हैं और हमसे हमारे बच्चों में जाएंगी। ठीक है, दूसरा जो कारक होता है वो होता है शुद्ध हवा। शुद्ध हवा तथा प्रकाश। अब शुद्ध हवा और प्रकाश किस तरीके से प्रभावित करती है बालक के विकास को, ये मैं आपको स्वयं का एग्जाम्पल लेके दिखाऊंगी। जैसे जब मैं गांव में थी तो वहाँ पर नेचुरल एयर पास होती थी एंड घर भी खुला था तो काफ़ी अच्छा जो है सनलाइट आती थी। लेकिन जब मैं यहाँ से ट्रांसफ़र हुई कहीं और, तो वहाँ पर जो घर था वो बहुत ज़्यादा पैक था। एक भी मतलब ना तो फ्रेश एयर आती थी ना ही सनलाइट आती थी, पूरा पैक था, एक भी विंडो नहीं थी। जब मैं घर पे थी तो कभी भी मुझे चिड़चिड़ापन नहीं होता था, ना ही मुझे कोई प्रॉब्लम होती थी। लेकिन जब मैं यहाँ पर ट्रांसफ़र हुई तो शुद्ध हवा नहीं मिलने से और प्रकाश ना मिलने से मेरी आइज़ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। ठीक है, मेरी आइज़ जो है बहुत ज़्यादा इरिटेट होती थी। इरिटेट होने का मतलब ये है कि ईचिंग होती थी आइज़ में। ठीक, तो क्या हुआ, मेरा मानसिक विकास प्रभावित हुआ क्योंकि मैं मानसिक स्तर से क्या चिड़चिड़ी हो गई। तो ये होता है शुद्ध हवा एवं प्रकाश का जो आपने समझा। तो यहाँ पर आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। तीसरा होता है आपका कौन सा कारक, तीसरा कारक है आपका पौष्टिक भोजन। पौष्टिक भोजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बिकॉज जब आप न्यूट्रिएंट्स से भरा भोजन करेंगे तो आपका जो शरीर है वो अच्छे से कार्य करेगा, आपका शारीरिक विकास उसी हिसाब से प्रभावित होगा। यदि आप ऐसा भोजन करते हैं जिसमें कोई भी अच्छा न्यूट्रिएंट्स नहीं है, लाइक आप जंक फूड वगैरह खाते हैं, ऑयल फूड ज़्यादा खाते हैं, ऑयल वाला फूड ज़्यादा खाते हैं, तो क्या होगा, आप में फैट ज़्यादा कंज्यूम होगा, तो आपका शारीरिक विकास प्रभावित हुआ ना। पौष्टिक भोजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, जो चौथा कारक है वो क्या है, वो है आपका रोग तथा चोट। रोग तथा चोट किस तरीके से बालक के विकास को प्रभावित करते हैं, तो आप सभी को बता दूं, यदि कोई बालक जिसको बचपन में कोई चोट आई हो तो आगे चल के अगर वो गंभीर चोट है, मान के चलिए कि वो चोट गंभीर है, तो आगे चल के वो चोट बालक को ज़रूर प्रभावित करती है। मान के चलिए कोई बालक है जो छत से गिर गया है, बचपन में गिरा था, जब वो बड़ा होगा ना तो वो छत से गिरा होने की वजह से उसकी पीठ में दर्द होता है, तो क्या हुआ, उसका शारीरिक विकास प्रभावित हुआ, वो चोट उसको ज़िंदगी भर दर्द देगी। ठीक, आप लोगों ने देखा होगा अपने आसपास कि कोई बच्चा अगर बचपन में गिर जाता है तो वो चोट उसकी आजीवन चलती रहती है, जब वो बूढ़ा बूढ़ा भी हो जाता है तब भी उसको प्रॉब्लम होती है। तो ये होता है रोग तथा तथा चोट। ठीक, अब बात आती है बुद्धि की। बुद्धि भी आपका जो है प्रभावित करता है बालक के विकास को। ठीक है, अब और क्या आता है, पारिवारिक परिस्थितियाँ, तो इसको मैं हटा देती हूँ। चलते हैं आगे, पारिवारिक परिस्थितियाँ। पारिवारिक परिस्थितियाँ किस तरीके से प्रभावित करती हैं, तो पारिवारिक, यहाँ पर मैंने कुछ गड़बड़ लिख दिया, सही से लिख देती हूँ। पारिवारिक परिस्थितियाँ, तो पारिवारिक परिस्थितियाँ किस तरीके से प्रभावित करती हैं बालक के विकास को। यदि परिवार की परिस्थिति अच्छी होगी, जहाँ पर लड़ाई झगड़ा नहीं होता होगा, माहौल अच्छा होता होगा, तो बालक का विकास जो है वो प्रभावित होता है। बालक का शारीरिक विकास भी अच्छा होगा, मानसिक विकास भी अच्छा होगा, संवेगात्मक विकास भी अच्छा होगा, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें अच्छी वातावरण में रहने से ज़रूर उसकी अच्छी होती हैं। मान के चलिए कि परिवार के वातावरण में हमेशा लड़ाई होती रहती है, हमेशा क्लेश बना रहता है, तो बालक का जो मानसिक विकास है वो प्रभावित होता है। तो पारिवारिक परिस्थितियाँ भी बालक के विकास को प्रभावित करती हैं, ठीक है। बालक के विकास का मतलब क्या है कि बालक के जो विकास के पांच पक्ष हैं, विकास के पांच पक्ष कौन-कौन से होते हैं आप सभी को पता होगा। तो विकास के जो पांच पक्ष होते हैं वो आपके होते हैं शारीरिक विकास, मानसिक विकास, नैतिक विकास, संवेगात्मक विकास और आपकी सामाजिक विकास। इन विकास में से यदि कोई भी विकास प्रभावित होता है तो वो क्या कहलाता है, बालक के विकास को प्रभावित करने वाला कारक कहलाएगा, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा पारिवारिक परिस्थितियाँ भी आपकी प्रभावित करती हैं। यौन विभेद आप सभी को पता है कि यौन विभेद भी आपके बालक के विकास को प्रभावित करता है, ठीक। लास्ट होता है आपका संस्कृति। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि संस्कृति किस तरीके से प्रभावित करती है बालक के विकास को। आपका जो कल्चर है, आप जिस कल्चर से आए हैं, आपका कल्चर आपके विकास को प्रभावित करेगा, क्योंकि आपका जो विकास है आपके कल्चर के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। तो जो आपके रीति रिवाज, आपके जो कल्चर होंगे, आपका विकास भी उसी तरीके से प्रभावित होता है। आप लोग देखना कि डिफरेंट डिफरेंट कल्चर वाले लोगों का विकास भी डिफरेंट ही होगा। एक बंगाली है और एक गुजराती है, तो आप लोग ये नहीं कह सकते गुजराती और बंगाली का जो विकास है वो सेम होगा, नहीं होगा। उनका विकास जैसा उनकी संस्कृति है उसी हिसाब से होता है, ठीक है। तो ये हुआ आपका संस्कृति के बारे में। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आपका क्वेश्चन था कि बालक के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से थे। अंतःस्रावी ग्रंथि थी, पौष्टिक भोजन था, रोग तथा चोट भी था, इसलिए उपयुक्त सभी वाला आंसर एकदम करेक्ट होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि राष्ट्रीय अस्थि विकलांग संस्थान स्थित है देहरादून में, मुंबई में, कोलकाता में या सिकंदराबाद में। तो जो राष्ट्रीय अस्थि विकलांग संस्थान है ये कहाँ पर है? ये कोलकाता में है। लेकिन अन्य संस्थान जो आपको जानने होंगे कि देहरादून में कौन सा संस्थान है, आइए जानते हैं। तो देहरादून में राष्ट्रीय दृष्टि बधितार्थ संस्थान है। कौन सा है? राष्ट्रीय दृष्टि बधितार्थ संस्थान।
संस्थान, ठीक है। ये आपका कहाँ पर है? ये आपका देहरादून में है। मुंबई में क्या है? तो मुंबई में जो है आपका वो है राष्ट्रीय श्रवण विकलांगता संस्थान, ठीक। ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको आप राष्ट्रीय समझना इसको, ठीक है, राष्ट्रीय श्रवण विकलांगता संस्थान। आप लोगों ने कोलकाता में तो देख ही लिया, कोलकाता में क्या था? कोलकाता में राष्ट्रीय अस्थि विकलांगता संस्थान था। सिकंदराबाद में क्या है? तो सिकंदराबाद में राष्ट्रीय मानसिक विकलांगता संस्थान है, राष्ट्रीय मानसिक विकलांगता संस्थान संस्थान, ठीक है। तो ये चार संस्थान आप लोग याद रखिएगा। देहरादून में राष्ट्रीय दृष्टि बाधितार्थ संस्थान, मुंबई में राष्ट्रीय श्रवण विकलांगता संस्थान, कोलकाता में राष्ट्रीय अस्थि विकलांगता संस्थान, सिकंदराबाद में राष्ट्रीय मानसिक विकलांगता संस्थान। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि है आपसे कि जीवन कौशल का मुख्य उद्देश्य है क्षमताएं विकसित करना, चुनौतियां एवं मांगों के अनुसार योग्यता, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर सही करना, एक अच्छा शिक्षक बनना। जीवन कौशल का उद्देश्य आपको बताना है। तो जीवन कौशल का मतलब क्या होता है? जीवन कौशल का मतलब है लाइफ स्किल, ठीक है। आपको लाइफ स्किल जो है, लाइफ स्किल का एम बताना है कि what is the aim of life skill, ठीक है। तो लाइफ स्किल का जो एम होता है, क्या एक अच्छा अध्यापक बनना है? बिल्कुल भी नहीं। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर प्राप्त करना, ये तो आपका बिल्कुल भी नहीं है लाइफ स्किल। लाइफ स्किल का मतलब है लाइफ वाली स्किल, ठीक है, लाइफ आपकी जो है जीवन कौशल, ठीक है। क्षमताएं विकसित करना बिल्कुल भी नहीं। लाइफ स्किल क्या है? आपकी जो चुनौती हैं, यानी कि आपके अंदर जो आपके जो परिस्थितियों में जो चुनौतियां हैं और आपकी जो डिमांड है, उस डिमांड के अकॉर्डिंग और उन चुनौतियों के चैलेंजेस के अकॉर्डिंग अपने आप को विकसित करना, ये होता है आपका लाइफ स्किल, ठीक है। तो लाइफ स्किल क्या है? आपके जो चैलेंजेस हैं और जो डिमांड है उनके अकॉर्डिंग एबिलिटीज़ को डेवलप करना ही क्या कहलाता है? जीवन कौशल कहलाता है, याद रखिएगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि सहानुभूति कौशल में व्यक्ति दूसरों की परेशानियों को समझता है, दूसरों को पसंद करता है, दूसरों की इच्छा अनुसार कार्य करता है या हमेशा भ्रम में रहता है। क्या सहानुभूति, जब आप लोग किसी को भी सहानुभूति देते हैं, सहानुभूति का मतलब क्या होता है? सहानुभूति को हम लोग कहते हैं सिंपैथी।
एक होता है सिंपैथी, एक होता है एम्पैथी। आप लोगों ने ये दो नाम सुने होंगे, ये दो वर्ड सुने होंगे, सिंपैथी और एम्पैथी। ठीक है, एम्पैथी क्या होता है कि कोई व्यक्ति रो रहा है तो हम उसको देख के रोने लगे, ये होता है एम्पैथी। मतलब जैसा वो कर रहा है उसी तरीके के भाव हमारे अंदर आए तो वो होती है एम्पैथी। सिंपैथी सहानुभूति, सहानुभूति क्या होती है? दूसरे व्यक्तियों की परेशानियों को समझना। ठीक है, ये होता है आपका सिंपैथी। इसीलिए फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। ठीक है, आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि पुरस्कार किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? धनात्मक एवं प्रत्यक्ष, धनात्मक एवं अप्रत्यक्ष, ऋणात्मक एवं प्रत्यक्ष, ऋणात्मक एवं अप्रत्यक्ष। अच्छा क्वेश्चन है। पुरस्कार जब प्राप्त करते हैं आप लोग तो क्या होता है, आपके अंदर आनंद आता है, आपको सुखद अनुभूति होती है। ठीक है, तो आपका पुरस्कार क्या हुआ? एक धनात्मक अभिप्रेरणा हुआ। ऋणात्मक अभिप्रेरणा, जैसे आपको कोई गलत बोल दे, कोई गंदा बोल दे, टीचर डांट दे, मार दे, तो ये ऋणात्मक अभिप्रेरणा हुई। धनात्मक जो आपको आनंद देती है, ऐसी प्रेरणा को क्या कहते हैं? ऐसी अभिप्रेरणा को कहते हैं हम लोग अपना धनात्मक यानी कि पॉजिटिव मोटिवेशन, यानी कि धनात्मक अभिप्रेरणा। तो ये तो पता चल गया कि पुरस्कार एक धनात्मक अभिप्रेरणा है। अब बात आती है कि पुरस्कार आपका क्या भौतिक है या फिर आपका आप सॉरी आपका प्रत्यक्ष है या फिर अप्रत्यक्ष है। आप सभी को बता दें कि पुरस्कार आपका प्रत्यक्ष होता है, अप्रत्यक्ष नहीं होता है। ठीक है, इसीलिए पुरस्कार जो है आपका धनात्मक एवं प्रत्यक्ष अभिप्रेरणा है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि व्यावसायिक निर्देशन का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? ऑप्शन है आपके मायर, पार्सन्स, ब्रेवर या हक। आपको बता दें कि व्यावसायिक निर्देशन का प्रयोग सबसे पहले जो किया था वो पार्सन्स ने किया था, इसलिए सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि एनसीईआरटी ने शैक्षिक संदर्भ में निम्नलिखित मूल्यों में से किस को स्वीकार किया है? आइए जानते हैं इस बारे में। ऑप्शन हैं आपके सफाई एवं सच्चाई, श्रम, समानता एवं सहयोग या उपरोक्त सभी। तो एनसीईआरटी ने शैक्षिक संदर्भ के लिए जो मूल्य हैं उनको स्वीकार किया है, वो कौन-कौन से हैं? सफाई भी है, सच्चाई भी है, श्रम भी है, समानता एवं सहयोग भी है। तो ये सभी के सभी जो मूल्य हैं वो एनसीईआरटी ने शैक्षिक संदर्भ में शामिल किए हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि समानता से क्या तात्पर्य है। समानता से ये तात्पर्य है कि सामान्य और जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उनको समान शिक्षा के अवसर जो हैं वो आप वो दिए जाएँ या उन्हें प्रोवाइड किए जाएँ। तो समानता का मतलब क्या समझा आपने? समानता का मतलब समझा हमने कि एक बच्चे वो होते हैं जो सामान्य होते हैं, एक बच्चे क्या कौन से होते हैं? एक बच्चे होते हैं विशेष आवश्यकता वाले बच्चे। ये आप लोग पढ़ चुके होंगे, आप लोगों ने समावेशी शिक्षा, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, ये सभी चीज़ें पढ़ी होंगी ऑलरेडी। तो आपके ये दो टाइप के बच्चे आप लोगों ने अपने बाल मनोविज्ञान में पढ़े थे। तो समान आवश्यकता वाले बच्चे और आपकी जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, इनको समान शिक्षा के जो अवसर हैं वो उपलब्ध कराना, ठीक है, ये क्या कहलाता है? ये समानता कहलाती है। अब बात आती है सहयोग की कि सहयोग क्या है। तो सहयोग है आपका, आपके जो शिक्षक हैं और विद्यार्थी हैं, इनकी जो अंतःक्रिया है वो कैसी हो? सहयोगात्मक व्यवहार की हो, ठीक, कैसी क्रिया हो? सहयोगात्मक व्यवहार की अंतःक्रिया होनी चाहिए एक बालक और एक टीचर के बीच में। तो ये हुआ आपका समानता एवं सहयोग। श्रम आप लोग जानते हैं, श्रम का मतलब है कि लेबर, ठीक है। वहीं सफाई एवं सच्चाई को भी एनसीईआरटी ने शैक्षिक संदर्भ में शामिल किया है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन फोर्थ एकदम करेक्ट होगा कि चारों ये उपरोक्त सभी आपके शामिल हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के संदर्भ में सही नहीं है। शिक्षण एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है, शिक्षण एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, शिक्षण एक प्रभाव निर्देशित प्रक्रिया है, या फिर शिक्षण केवल कक्षा तक सीमित रहने वाली प्रक्रिया है। यहाँ पर आपके ऑप्शन इस तरीके से दिए गए हैं कि आप आंख बंद करके भी अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो आप अपना सही ऑप्शन टिक कर सकते हैं। आंख बंद करने से पहले आपको ऑप्शन तो देखने होंगे, ठीक है। तो आप लोग ये चीज़ बहुत अच्छे से जानते हैं कि शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जो आप कक्षा तक सीमित नहीं रख सकते। आप कक्षा से बाहर भी जो है शिक्षण करते हैं, आप अपनी पूरी लाइफ टाइम शिक्षण करते हैं। बच्चा जब पैदा होता है तब से शिक्षण शुरू करता है और वो जीवन पर्यंत कुछ ना कुछ सीखता रहता है। शिक्षण का मतलब है सीखना। तो वो जब पैदा होता है तब से सीखना शुरू करता है और जब तक उसकी मृत्यु नहीं हो जाती बालक तब तक सीखता रहता है। तो क्या आपका शिक्षण कक्षा तक सीमित है? बिल्कुल भी नहीं है। इसीलिए आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही नहीं है शिक्षण के बारे में कि शिक्षण केवल कक्षा तक सीमित रहने वाली प्रक्रिया है। जी नहीं, शिक्षण आपका जो है कक्षा के अलावा आप घर में भी सीखते हैं, घर के अलावा आप खेल के मैदान में भी सीखते हैं, आप कहीं पर भी लाइब्रेरी में जाते हैं, कहीं पर भी जाते हैं, आप हर जगह शिक्षण करते हैं। ठीक, आई होप ये चीज़ आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि विकासात्मक दिशा का नियम सम्मिलित करता है निकट से दूर का नियम, मस्तकाधोमुखी नियम, एक व दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। आइए जानते हैं इस बारे में। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि निकट से दूर का जो नियम है इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है जानना। कभी-कभी हमसे निकट से दूर ना देकर इंग्लिश का जो वर्ड है उसको कहते हैं प्रॉक्सिमो डिस्टल, तो हम लोग को इस तरीके से दिया जाता है प्रॉक्सिमो डिस्टल। अब आपको यहाँ पर इंग्लिश जानना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए आपके निकट से दूर का जो नियम है इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं प्रॉक्सिमो डिस्टल लॉ। क्या कहते हैं? प्रॉक्सिमो डिस्टल लॉ, डिस्टल लिखा हुआ है, ये प्रॉक्सिमो डिस्टल लॉ कहते हैं इसको, ठीक है। मस्तकाधोमुखी नियम को क्या कहते हैं? तो मस्तकाधोमुखी नियम को कहते हैं सेफेलोकॉडल लॉ, ठीक है। सिफेलो, सिफेलो का मतलब होता है शीर्ष, यानी कि आपका मस्तिष्क, ठीक है। Cephalo, C A U D A L, cephalocaudal law आपका कहा जाता है आपके मस्तकाधोमुखी के नियम को। अब आपसे पूछा गया है कि विकासात्मक विकासात्मक दिशा का नियम है, तो आपके विकासात्मक दिशा में निकट से दूर का नियम भी आता है और मस्तकाधोमुखी का भी नियम आता है। सबसे पहले जानते हैं कि निकट से दूर का नियम क्या है, आइए जानते हैं इस बारे में। निकट से दूर का नियम, ठीक। तो निकट से दूर का मतलब क्या होता है कि विकास क्रम के अनुसार सबसे पहले केंद्र जो है, केंद्र में जो आपके जो अंग हैं वो विकसित होंगे, उसके बाद केंद्र से दूर के अंग जो हैं उनकी रचना होगी। यानी कि सबसे पहले आपके जो हैं केंद्र के निकट अंगों का विकास होगा, फिर आपके केंद्र से दूर के अंगों का विकास होता है। ये होता है आपका निकट से दूर का नियम, जिसे आप क्या कहते हैं, प्रॉक्सिमो डिस्टल कहते हैं, ठीक है। शरीर के जो आपके अंग हैं, शरीर के विभिन्न अंगों का जो आपकी क्षमता है उनको उपयोग करने की क्षमता का विकास आपके समीपो दूरस्थ, जिसे आप क्या कहते हैं, प्रॉक्सिमोडिस्टल कहते हैं, निकट से दूर कहते हैं, इसी सिद्धांत का अनुसरण करता है। फिर से सुनिए, मैंने ये कहा कि शरीर के विभिन्न अंगों का उपयोग करने की क्षमता का विकास समीपो दूरस्थ सिद्धांत का अनुसरण करता है, ठीक है। ये आप याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अब बात आती है आपके मस्तकाधोमुखी के नियम की। तो मस्तकाधोमुखी का नियम क्या होता है, आइए समझते हैं। मस्तकाधोमुखी, मस्तकाधोमुखी को क्या कहते हैं, सेफेलोकोडल कहते हैं, ठीक। तो क्या होता है सेफेलो का अर्थ, ये बहुत ज़रूरी होता है। ये जो सेफेलो है, सेफेलो या जिसे आप शीर्ष, इसे हम लोग क्या कहते हैं, शीर्षाभिमुख भी कहते हैं, या शीर्षाभिमुख आपसे कहा जाए तो यहाँ पर शीर्षाभिमुख नियम भी कहा जाता है, इसको याद रखिएगा, ठीक। तो सिफेलो का मतलब क्या है, तो सिफेलो जो होता है इसका अर्थ होता है सिर या खोपड़ी, ठीक है। सिफेलो क्या है, सिर या खोपड़ी, ठीक। सिर या खोपड़ी का मतलब होता है आपके सिफेलो, ठीक। तो आपकी सेफेलोकोडल लॉ में क्या होता है, या शीर्षाभिमुख नियम जिसे कहें, या आप सेफेलोकोडल कहें या फिर मस्तकाधोमुखी कहें, ये एक ही नाम है आपके, मस्तकाधोमुखी, शीर्षाभिमुख या फिर सेफेलोकोडल। मैं बार बार इसीलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको याद रहे।
ठीक, तो इसमें होता क्या है कि सबसे पहले मस्तिष्क के क्षेत्र का विकास होता है, फिर धड़ क्षेत्र का और अंत में पैर के क्षेत्र का विकास होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा मस्तकाधोमुखी का मतलब है सिर या खोपड़ी, यानी कि सिर या खोपड़ी का विकास सबसे पहले होगा, इसके बाद आपके धड़ का विकास होता है, धड़ के बाद आपकी पैर के क्षेत्र के शरीर के अंगों का विकास होता है। ये होता है आपका शीर्षाभिमुख नियम। ठीक है, ये जो आपका सिफेलोकोडल लॉ होता है, बाल्यावस्था में शरीर जो शारीरिक विकास होता है वो बेसिकली सिफेलोकोडल लॉ का अनुसरण करता है। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, ये चीज़ें आपको कहीं नहीं मिलेंगी। आइए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन क्या था आपसे, विकासात्मक दिशा के नियम सम्मिलित करता है, निकट से दूर का भी और मस्तकाधोमुखी का भी। ठीक है, विकासात्मक दिशा का मतलब क्या होता है इंग्लिश में, डेवलपमेंट डायरेक्शन। ठीक है, तो डेवलपमेंट डायरेक्शन आपका इसका मतलब होता है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है, मार्गरेट मीड के अनुसार व्यक्तिगत भिन्नताओं के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है जैविक, मनोवैज्ञानिक, सजातीय या सांस्कृतिक। तो मार्गरेट मीड के अनुसार व्यक्तिगत भिन्नताओं के लिए जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है वो क्या है, सांस्कृतिक कारक है। आप सभी को पता है कि व्यक्तिगत भिन्नता में सांस्कृतिक कारक इसीलिए शामिल किए जाते हैं क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की संस्कृति अलग होती है, इसीलिए उसके अंदर व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं। वो जिस संस्कृति से आता है उसका विकास भी उसी तरीके से होता है, इसीलिए व्यक्ति के अंदर संस्कृति के अकॉर्डिंग आपको भिन्नताएँ देखने को मिलती हैं। हमारी संस्कृति अलग है, किसी कोई अदर व्यक्ति है उसकी संस्कृति कोई और कुछ अलग है, इसी वजह से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग है, मैं उस व्यक्ति से अलग हूँ। ठीक है, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो आज यहाँ पर आपके बाल मनोविज्ञान, शिक्षण कौशल, जीवन कौशल, प्रबंध एवं अभिवृत्ति के सभी क्वेश्चन खत्म हुए। अगला जो आपको वीडियो मिलेगा वो बेसिकली आपको साइंस का मिलेगा और मैं कुछ एक और सब्जेक्ट शामिल करूँगी उसका मिलेगा। तो आई होप आप लोगों को ये previous year question paper का सेशन अच्छा लग रहा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। यदि आप अपना एक छोटा सा रिस्पॉन्स इस चैनल पर देकर जाते हैं तो ये मुझे बहुत मोटिवेट करता है कि मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके के अन्य एफर्ट दिखाऊं, मैं अन्य वीडियोस भी बनाऊं। तो बने रहिए nayanshri classes पर। Thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।